जिन्दिगी जीना बहुत मुश्किल हो गया है क्योंकि फैटी लिवर हो जाने के बाद भी शराब नहीं छोड़ता अलकाहॉलिक फैटी लिवर की वज़े से कब से हॉस्पिटल में पड़ा है ये सब आपने सुना होगा और देखा भी होगा पर क्या आप इनके रीजन्स जानते हैं और आप क्या ऐसी गलती कर रहे हैं कि ये बिमारी आपको हो सकती नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर आशीश रतूडी और एक बार फिट से सुवागत करता हूँ आप सभी का सदकरतार वेलनेस शोपर इस वीडियो में मैं आपको शराब चुडाने का असान तरीका और अपने लीवर को बचाने का उससे भी असान तरीका बताने वाला इनमें होने वाला डैमेज हमें बहुत आखरी की स्टेश तक भी पता नहीं चलता भारत में लगबख हर साल धाई लाग से भी ज़्यादा लोग इन बिमारियों के चलते अपनी जान से हाथ धो बैटते जो सबसे ज़्यादा शराप के कारण होती अगर आप या आपका कोई रुजाना ड्रिंक करते हैं तो हो सकता है उन्हें फैटी लिवर हो इसमें शरीर में लिवर की जगह यानि की अपर राइट एंड एरिया में सूजन देखने को मिलते हैं इसके अलावा बिना किसी इरियजन के बजन कम होना, तुचा पर लाल चत्ते होना, पाचन में गड़बड़ी होना, कब्स, जॉन्डिस और पीलिया तक हो सकता है खून की उल्टी आना, यूरीन का कलर डार्क हो जाना, ये सब भी देखने को मिलते हैं साथी साथ, पेट में पानी आने लगता है, और यही पानी शरीर के दूसरे हिस्सों में भी पहुंच सकता है इससे शरीर में जगह जगह पर सूजन आ सकती है कई बार तो शरीर के अंदुरनी हिस्से में ब्लीडिंग होने लगती है इससे यूरीन में ब्लट दिखने लगता है चोटी मोटी चोट लगने पर भी खून ज्यादा बहने लगता है आप डायविटीज के मरीज तक बन सकते हैं इनकी पैंकरियास तो सिर्फ शरीर में इंसुलिन बनाता है इनकी बाडी में कितनी ज़रुवत है यह लीवर तै करता है तो यानि लीवर प्रॉब्लम्स मतलब दियाविटीज प्रॉब्लम्स लीवर हमारे शरीर में हॉर्मोनल बैलेंस को भी बिकाड सकता है इसलिए सवाल उठता है कि लीवर केर और डीटॉक्सिफिकेशन एग्जेक्ली किस स्टेज पर स्टार्ट करें इसके लिए आपको केस थियोरी को फॉलो करना चाहिए और खुद से ही चार सवाल पूछने चाहिए अगर इन सवालों में से आपकी दो जवाब भी हाँ है तो आपको लीवर केर और डीटॉक्सिफिकेशन की ज़रूरत है जब आपके लीवर में 5 से 10 परसेंट वेट फैट काओ तो समझ जाएए कि आपको फैटी लीवर हो चुका और अगर काम यही पर शुरू नहीं किया तो आपको फैटी लीवर स्टेज 2 हो सकता है इसमें फैट कंटेंट 10 तू 20 परसेंट तक चला जाता है और अगर इस लेवल पर भी लीवर केर और डी टॉक्सिफिकेशन स्टार्ट नहीं किया गया हो तो व्यक्ति को हैपेटाइटीस और लीवर कैंसर तक हो सकते हैं इसमें व्यक्ति के लीवर का 66 परसेंट पढ़ जाता है Hepatitis की stage तक आते आते व्यक्ति को hospitalization की जरुद भी पढ़ सकती और ये काफी घातक इस्तिती भी हो सकती है इसमें आप ऐसे समझिए कि liver खुद से restore होने की capability खो देता है और इसे हम great 3 fatty liver भी कहते हैं पर इस stage तक पहुंचना ही क्यों है? जब आप रोजाना liver care का इस्तमाल करके अपने liver को ना सिर्फ साफ कर सकते हैं बल्गी damaged cells को repair भी कर सकते हैं और इससे आप अपने damaged liver को तुबारा restore कर सकते हैं और साथ ही अगर आप fatty liver की stage पर शराप छोड़ दे तो बहुत ज़ादा संभावना है इन सबकी इस्थितियों से भी बच सकते हैं liver की stiffness, scarring और सूजन का पता लगाने के लिए व्यक्ती fibroscan और SCPT का test करा सकते हैं Just because आपको symptoms नहीं दिख रहे हैं That doesn't mean कि आप heavy drinking करे जाएं और अगर आप कर भी रहे हैं तो नियमित रूप से आपको liver detox करने की ज़रद बहुत ज़ादा है Liver detox करने से आपके liver में जमे सभी विशाले पदार बाहार निकलते हैं और शराप से हुए damage की recovery होती है तो आई ये अब जानते हैं कुछ घरेलू उपायों के बारे में जिनसे आप liver को साफ कर सकते हैं जब liver detoxification की बात की जाए तो सबसे पहले milk thistle का जिकर आता है यह एक प्रकार का पौदा है जिसकी लंबाई 5 से 10 फिट होती है इसके बीचों में silimerine नामका एक compound पाया जाता है ये आपके liver में कमजोरी को दूर करता है इसमें मौदूद antioxidants का sports person और बहुत सारे athletes इस्तमाल करते हैं वे अपनी चोड, बिमारी, internal injuries और infection से खुद को जल्दी recover करने के लिए इसका use करते हैं और खासकर शराब संबंदी damage को ठीक करने में वहीं आप भूमी आमला का इस्तमाल भी कर सकते हैं जो 40 cm तक height में जा सकता है इसकी oval shape leaves होती है इसमें मिलने वाला phalanthine compound detoxification में काफी फाइदे मन्द होता है आप पुनरनवा का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें मिलने वाले पुनरनवीन compound से आप ना सिर्फ liver detoxify करेंगे बलकि आप शरीर के सभी body parts को detoxify भी कर सकते हैं तो देखें दोस्तों अगर आपको लगता है कि ये सभी plants आपको ढूलना बहुत मुश्किल रहेगा तो बिल्कुल जिंता करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि हम आपके लिए लाए हैं liver के हैं इसमें आपको milk thistle, उनर्नवा और भूमी आवला के अलावा black pepper, आवला, कास्नी और vitamin E के extracts भी मिलते हैं black pepper में मिलने वाला piprin enhance करता है bioavailability of certain nutrients जो मदद करते हैं आपके liver के healthy cells को promote करने में आवला में मौजूद quercetin and gallic acid आपके शरीर में toxins को metabolize करता है dandelion bile production को बढ़ाता है, इसे liver toxins को remove करता है कुटकी में मौजूद quercetin, liver में ice oxygen को कम करता है कास्नी liver cells को alcohol से जुड़े damage से बचाता है यानि दिन में liver care की दो capsules गरम दूद के साथ लेने से आपके liver की overall health improve होगी liver care का रोजाना सेवन आपके liver को केवल शराब समंधी समस्याओं से नहीं बलकि fatty liver और bile समंधी समस्याओं से भी बचाता है ये आपके शरीर में healthy liver cells को बढ़ा कर आपके liver की overall health को promote करता है ये है एक 100% natural medicine जो inflamed liver की health को recover करने के लिए ही बनाई गई है तो दोस्तों अपने liver को alcohol damage से बचाने के लिए और chondis management के लिए case theory को follow करना चाहिए और खुद से ही 4 सवाल पूछने चाहिए नमबर 1 आपको कभी ये लगा हो कि आपको अपनी drinks cut down करने चाहिए नमबर 2 आपको कभी अपनी family members ने बताया हो कि आपको अपनी drink habits को जड़ा कम करना चाहिए नमबर 3 आपको कभी अपनी drinking habits से guilty feel हुआ हो और नमबर 4 कभी आपको सुबह hangover उतारने के लिए दुबारा से drink करने की ज़रुत पढ़ती हो अगर इन सवालों में से आपकी दो जवाब भी हाँ है तो आपको liver care और detoxification की ज़रूरत है जब आपके liver में 5 से 10% weight fat का हो तो समझ जाईए कि आपको fatty liver हो चुका है और अगर काम यहीं पर शुरू नहीं किया तो आपको fatty liver stage 2 हो सकता है इसमें fat content 10-20% तक चला जाता है और अगर इस level पर भी liver care और detoxification स्टार्ट नहीं किया गया हो तो व्यक्ति को hepatitis और liver cancer तक हो सकते हैं इसमें व्यक्ति के liver का 66% fat बढ़ जाता है hepatitis की stage तक आते आते व्यक्ति को hospitalization की ज़रूरत भी पढ़ सकती और ये काफी घातट इस्तिती भी हो सकती है इसमें आप ऐसे समझिए कि liver खुद से restore होने की capability खो देता है और इसे हम great three fatty liver भी कहते हैं पर इस stage तक पहुंचना ही क्यों है शराब संबंदी बिमारियों से बचने के लिए जरूरी है कि या तो आप शराब की मातरा कम कर दे या फिर एकदम ना के बराबर कर दे पर क्योंकि शराब की लग व्यक्ति के सोचने समझने की शक्ति को नस्ट कर देता है तो हो सकता है कि व्यक्ति खुद से drink करना छोड़े ही ना इसलिए ऐसे व्यक्ति को आप Addiction Clear जैसा प्रोड़क्त दे सकते हैं ये ना सिर्फ smell, color और taste free है बलकि 100% natural ingredient से बना है और इससे आप alcohol addict की secretly help कर सकते हैं और वो भी बिना किसी side effects के इसमें है अश्वगंदा, real good hormones का नंबर बढ़ाके आपको खुशी का एसास दिलाता है इससे व्यक्ति के शरीर में शराब की प्रती dependency कम होती है वो पहले से ही खुश रहता है और उसे शराब की जुरत महसूस नहीं होती यह आपके cognitive function यानि की व्यक्ति के सोचने सबजने की शक्ति को बढ़ाने में भी clinically proven है शराब छोड़ने पर होने वाले withdrawal symptoms जैसे की craving और mood swings इनके लिए इसमें मौदूद है विदारीकन इसे हम Indian कुटजू भी कहते हैं वहीं इसमें मौदूद है आवला, गिलोई, गोखुरू, पूवी आवला यह सब मदद करते हैं आपके शरीर के detoxification में यानि की addiction के कारण जो आपके शरीर में damage हुआ है यह उसको repair करते हैं इसमें तुलसी, अरजुन और ब्रामी भी हैं इससे आपकी immunity बढ़ती है और damage cells को restore करने में help मिलती है अगर शराप के कारण किसी व्यक्ति का liver damage हो गया है तो यह products उस व्यक्ति की ना सिर्फ तलब कम करते हैं बलकि उसके liver को restore करते हैं और उसके शरीर को दमदार बनाते हैं दोस्तों अपने liver को alcohol damage से बचाने के लिए आप स्क्रीन पर दियेगे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं